Welcome to exam Tak important GK question part two के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इसमें हम लोग मोस्ट इंपोर्टेंट जीके के क्वेश्चंस करने वाले हैं। ये क्वेश्चन फ्रेंड आपके सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है? अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताओ। तो अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर, ठीक है ना, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गुरु शिखर जो है अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी। अब अरावली पर्वतमाला जो है मुख्यतः किस राज्य में फैली हुई है? तो ये राजस्थान जो राज्य है उसमें फैली हुई है। राजस्थान के बिल्कुल सेंटर से जाती है, गुजरात में भी है थोड़ी बहुत एंड थोड़ी बहुत ऊपर हरियाणा दिल्ली साइड में भी है, ठीक है ना। तो अगर पूछ लिया जाए कि राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो उसका आंसर भी गुरु शिखर होगा। ये जो गुरु शिखर है ये राजस्थान के माउंट आबू जो है उसके पास में स्थित है। तो ये सारी बातें आपको याद रखनी है। चलिए अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। निम्न में से कौन दो बार भारत के उपराष्ट्रपति रह चुके हैं? तो कौन दो बार भारत के उपराष्ट्रपति रह चुके हैं? डॉक्टर राधाकृष्णन रह चुके हैं लगातार दो बार। पहले उपराष्ट्रपति अगर भारत की बात की जाए तो डॉक्टर राधाकृष्णन ही थे एंड सेकंड थे ये हामिद अंसारी जो कि दो बार रह चुके हैं सक्सेसफुली। ओके, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ए और सी दोनों। हामिद अंसारी और राधाकृष्णन दोनों दो दो बार उपराष्ट्रपति रह चुके हैं भारत के, तो ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है। ओके, चलिए अब बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यसभा का उल्लेख किया गया है? तो राज्यसभा का उल्लेख संविधान के किस आर्टिकल में किया गया है? तो ये किया गया है आर्टिकल 80 में। अनुच्छेद 80 के तहत राज्यसभा का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद 81 के तहत लोकसभा का उल्लेख किया गया है। तो ये आपको दोनों ही ध्यान रखना है। अनुच्छेद 81 में लोकसभा है एंड अनुच्छेद 80 में राज्यसभा है। ओके, तो ये आपको मोस्ट इंपोर्टेंट पॉलिटी का क्वेश्चन है। ओके, चलिए अब बात करते हैं चौथे क्वेश्चन की। वर्तमान में राज्यसभा के उपसभापति कौन है? तो राज्यसभा के उपसभापति कौन होते हैं? ये है हरिवंश नारायण सिंह। अब राज्यसभा के सभापति कौन होते हैं? भारत के जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो होते हैं राज्यसभा के सभापति। अभी प्रेजेंट टाइम में राज्यसभा के सभापति पूछ लिया जाए तो वेंकैया नायडू हैं जो कि भारत के उपराष्ट्रपति हैं। ओके, देश दीपक वर्मा कौन है? तो राज्यसभा के महासचिव हैं अभी प्रेजेंट टाइम में देश दीपक वर्मा। एंड स्नेहलता श्रीवास्तव जो है लोकसभा की महासचिव हैं स्नेहलता श्रीवास्तव। तो ये आपको याद रखना। इस इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सी ऑप्शन, ठीक है ना, हरिवंश नारायण। चलिए पांचवें क्वेश्चन की बात करते हैं। राज्यसभा के सभापति का कार्यकाल कितना होता है? तो राज्यसभा का सभापति होता कौन है? ये होता है भारत का उपराष्ट्रपति जो होता है वही होता है राज्यसभा का सभापति। तो उसका कार्यकाल होता है पांच वर्ष का। काफी सारे लोग कंफ्यूज होता है, राज्यसभा के जो मेंबर्स होते हैं उनका कार्यकाल छह वर्ष का होता है, बट यहाँ पर पूछा है राज्यसभा के सभापति का, ठीक है ना, तो पांच वर्ष करेक्ट हो जाएगा। ओके, राज्यसभा को उच्च सदन भी कहा जाता है, ये एक स्थायी सदन है, ठीक है ना, तो ये आपको याद रखना। फ्रेंड्स ये जो वीडियो है जीके का, ये मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो आपके सभी एग्जाम के लिए SSC, CGL, CHSL, CPO, Banking exam, railway group D, NTPC, defence exam, NDA, CDS, AFCAT, XY, navy, patwari वगैरह जो भी एग्जाम्स की तैयारी करने वाले आप लोग, ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें सारे सवाल सेलेक्टेड है एंड एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर देखिए, लास्ट में आपको कमेंट करके बताना अपना स्कोर। ओके, चलिए अब बात कर रहे हैं छठे क्वेश्चन की। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो वित्त आयोग का कार्यकाल कितना होता है मैं आपको बता दूं, पांच वर्ष इसका कार्यकाल होता है वित्त आयोग का। एंड अभी कौन सा वित्त आयोग चल रहा है? पंद्रहवां वित्त आयोग अभी काम चल रहा है। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह जो है पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। एंड चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे why we Reddy, ठीक है ना। तो यहाँ पर पूछा क्वेश्चन में पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष थे केसी नियोगी। ओके, तो ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, केसी नियोगी जो थे वो पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। चलिए अब बात करते हैं सातवें क्वेश्चन की। उज्जैन का कुंभ मेला किस नदी के किनारे आयोजित होता है? या फिर सीधे आपसे ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि उज्जैन शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो उज्जैन जो है फ्रेंड्स शिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है, ये मध्य प्रदेश में स्थित शहर है, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना है। अब बात आए कुंभ मेला की, तो कुंभ मेला जो है एक जगह पर हर बारह वर्ष के बाद होता है। जैसे उज्जैन में भी हुआ तो बारह वर्ष बाद में होगा, ऐसे है, है ना। एंड अलग अलग चार शहरों में होता है हर तीन वर्ष के बाद। एक तो होता है उज्जैन में, एक होता है हरिद्वार में एंड एक होता है इलाहाबाद में। तो ये जो हरिद्वार एंड इलाहाबाद जो दोनों हैं वो कौन से नदी के किनारे? गंगा नदी के किनारे हैं। एंड चौथा होता है गोदावरी नदी के किनारे महाराष्ट्र में नासिक में, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना है, कौन से शहर? नासिक में गोदावरी के किनारे। तो ये चार कुंभ मेले होते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कुंभ मेला बारह वर्ष बाद आयोजित होता है एक स्थान पर। चलिए अब बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो सुंदरबन का जो डेल्टा है वो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है फ्रेंड्स। किन नदियों से मिलकर बना होता है? तो गंगा एंड ब्रह्मपुत्र नदियों से मिलकर बना होता है। ये आपकी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको थोड़ा सा मैप के थ्रू समझा देता हूँ। ये जो इंडिया का वेस्ट बंगाल है एंड उसके बाद ये जो है बीच में ये बांग्लादेश है, ठीक है ना। तो यहाँ से अरुणाचल प्रदेश असम से आती है ब्रह्मपुत्र नदी एंड यहाँ पर जो है बिहार पश्चिम बंगाल से आती है गंगा नदी। गंगा नदी पहले पश्चिम बंगाल में एक और अलग इसका भाग हो जाता है जिसको कहते हैं हुगली नदी एंड कोलकाता जो है हुगली नदी के किनारे। उसके अलावा एक पार्ट इसका जो है बांग्लादेश में जाता है जिसको कहते हैं पद्मा कहते हैं, पद्मा। तो ये पद्मा एंड ब्रह्मपुत्र नदियां जो मिलकर यहाँ पर बनाती हैं भारत और बांग्लादेश में विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन का डेल्टा। तो ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। चलिए अब बात कर रहे हैं नाइन्थ क्वेश्चन की। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किस नदी के किनारे स्थित है? स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो है विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति है, इसकी हाइट कितनी है? तो 182 मीटर इसकी हाइट है, ये आपको याद रखना। गुजरात के नर्मदा जिले में स्थित है, गुजरात के नर्मदा जिले में एंड नर्मदा नदी के किनारे ही स्थित है। ओके, केवड़िया जो गुजरात का कस्बा है वहां पर यह स्थित है केवड़िया में। ओके, तो ये आपको याद रखना है। ये भारत के पहले उप प्रधानमंत्री और होम मिनिस्टर जो हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, उनके ये है स्टेचू, ये आपको याद रखना है। तो ये सभी बातें आपको मोस्ट इंपोर्टेंटली याद रखनी है। चलिए अब बात करते हैं दसवें क्वेश्चन की। बुनकरों का शहर के नाम से किसे जाना जाता है? तो बुनकरों का शहर किसे कहा जाता है? पानीपत को कहा जाता है फ्रेंड्स। पानीपत कहाँ है? हरियाणा में स्थित है यह पानीपत। ओके, तो ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। चलिए अब बात कर रहे हैं ग्यारहवें क्वेश्चन की। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी पूछ लिया जाए या फिर प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वो है गोदावरी नदी। ओके, ये आपको याद रखना। गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? तो महाराष्ट्र के नासिक के पास से निकलती है, नासिक के पास से, एंड ये जो है बंगाल की खाड़ी में जाती है। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है ये। ओके, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अब बात करते हैं बारहवें क्वेश्चन की। World Economic Forum, World Economic Forum का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड के दावोस में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना, स्विट्जरलैंड के दावोस में। फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है सभी के सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड है एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा एंड ऐसे ही वीडियो पाना चाहते हैं तो 100 लाइक का टारगेट रखते हैं हम लोग। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करो। अगर आप 100 लाइक देते हैं जल्दी से तो इसका पार्ट थ्री जल्दी ही आने वाला है एंड पार्ट वन वीडियो जरूर देख लेना, वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का था। ओके, एंड चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर कर लेना, बेल आइकन को जरूर दबा लेना, वीडियो को शेयर सबके साथ कर दो यार। चलिए अब बात करते हैं तेरहवें क्वेश्चन की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पुलिकट झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो पुलिकट झील जो है ये झील है आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु दोनों ही स्टेट में फैली हुई है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ए और बी। बट अगर यहाँ पर ऑप्शन डी में ऐसा नहीं आए ए और बी तो फिर आपको आंध्र प्रदेश करेक्ट करना है, क्योंकि इस झील का जो 84% है ना वो आंध्र प्रदेश में स्थित है, बाकी जो 16% है ना इसका एरिया वो तमिलनाडु में है। ओके, तो ये आपको याद रखना, मेजरली ये जो झील है आंध्र प्रदेश में स्थित है। ओके, चलिए अब बात करते हैं चौदहवें क्वेश्चन की। पोर्ट लुइस किस देश की राजधानी? तो पोर्ट लुइस किस देश की राजधानी? ये मॉरिशस की राजधानी है, मॉरिशस की राजधानी है पोर्ट लुइस। ओके, मॉरिशस जो है ये फ्रेंड्स हिंद महासागर में स्थित देश है एंड ये अफ्रीका महाद्वीप में आता है, ठीक है ना, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए अब बात करते हैं पंद्रहवें क्वेश्चन की। चूलिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? चूलिया जलप्रपात फ्रेंड्स जो है राजस्थान राज्य में स्थित है। अगर पूछ लिया जाए किस राज्य में स्थित है तो राजस्थान राज्य में स्थित है। ये किस नदी के किनारे है, किस नदी पर बना हुआ है? तो चंबल नदी जो है राजस्थान में, वहां पर ये बना हुआ है चूलिया जलप्रपात। ओके, तो ये आपको याद रखना। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर पूछ लिया जाए भारत का सबसे हाईएस्ट जो है वो जलप्रपात कौन सा है, तो जोग जलप्रपात जो है भारत का सबसे ऊंचा जल जलप्रपात है। ये कहां पर है? कर्नाटक में स्थित है। शरावती नदी जो है उस पर स्थित है जोग जलप्रपात। तो ये भी साथ में जो भी मैं आपको पॉइंट्स बताता हूं ये आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है किसी भी एग्जाम के लिए। ओके, चलिए, अगर आप भी डेली करंट अफेयर्स के वीडियो एंड जीके के वीडियो पाना चाहते हैं तो फिर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, पीडीएफ क्विज मॉक टेस्ट के लिए Telegram पे जरूर जाना। ओके, चलिए अब बात कर रहे हैं सोलहवें क्वेश्चन की। लावणी लोक नृत्य जो है किस राज्य में स्थित है? फ्रेंड्स इस वीडियो में जो है ना सभी क्वेश्चन अलग अलग टॉपिक से लिए गए हैं ताकि आपको पता चल सके किस किस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो लावणी लोक नृत्य जो है महाराष्ट्र राज्य से संबंधित है, ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है, महाराष्ट्र से संबंधित है लावणी लोक नृत्य। ओके, चलिए अब बात कर रहे हैं सत्तरवें क्वेश्चन की। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इससे आपको काफी ज्यादा नॉलेज मिलेगा। निम्न में से किन राज्यों की रणजी ट्रॉफी में तीन तीन टीमें खेलती हैं? तो तीन तीन टीमें किस राज्य से खेलती हैं? ये खेलती है महाराष्ट्र एंड गुजरात से। महाराष्ट्र की तीन टीमें कौन सी है? एक तो महाराष्ट्र खुद है, दूसरी है बॉम्बे एंड तीसरी है विदर्भ। विदर्भ टीम जो है फ्रेंड्स ये आपको पता होगा 2019 की रणजी ट्रॉफी की चैंपियन है विदर्भ। ओके, तो ये भी आपको याद रखना, 2019 की विदर्भ चैंपियन है। तो ये तीन टीमें महाराष्ट्र की हो गई, महाराष्ट्र, मुंबई और विदर्भ। ओके, विदर्भ जो एरिया ये नागपुर वाला एरिया है। ओके, एंड इसके अलावा गुजरात स्टेट की भी तीन टीमें, एक तो गुजरात खुद है, दूसरी है वडोदरा एंड तीसरी है सौराष्ट्र। तो ये आपको याद रखना, इन दोनों स्टेट की तीन तीन टीमें खेलती हैं रणजी ट्रॉफी में। अब बात की जाए रणजी ट्रॉफी तो एक क्रिकेट के लिए से संबंधित है एंड इसकी शुरुआत हुई थी 1934 से। ओके, तो ये भी आपको याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1934 से स्टार्ट हुई थी ये रणजी ट्रॉफी। अब बात करते हैं अठारहवें क्वेश्चन की, रॉबर्ट पियरी कौन थे? तो रॉबर्ट पियरी जो है वो कौन थे ये आपको याद रखना है। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाले पहले व्यक्ति थे रॉबर्ट पियरी। ओके, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। अब दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले पहले व्यक्ति अगर पूछ लिया जाए तो वो थे एमंडसन। एमंडसन जो फ्रेंड्स थे वो दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले पहले व्यक्ति थे एंड रॉबर्ट पियरी उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाले पहले व्यक्ति थे। उत्तरी एंड दक्षिणी ध्रुव जो है फ्रेंड्स जो पृथ्वी के सबसे ऊपरी जो पार्ट है वो होते हैं उत्तरी ध्रुव एंड सबसे निचला है दक्षिणी ध्रुव। ओके, ये आपको याद रखना है। बात करें उन्नीसवें क्वेश्चन की, ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी? ब्रिक्स जो है फ्रेंड्स इसकी मैं आपको फुल फॉर्म बता देता हूँ, इसमें पांच देश हिस्सा है, ठीक है ना। तो पहले तो आपको इंपॉर्टेंट रखना है, पांच देशों के ऊपर इसका नाम रखा हुआ है। पहले ब्राजील है, फिर रशिया है, फिर इंडिया है, चाइना है एंड साउथ अफ्रीका। तो ये पांच देश है, कौन से? Brazil, Russia, India, China and South Africa. ये पांच देश हैं जो कि ब्रिक्स समूह का मेंबर है, ठीक है ना। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? ब्रिक्स की 2006 में स्थापना हुई थी ब्रिक्स समूह की, ठीक है ना। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। चलिए अब बात करें बीसवें क्वेश्चन की, नोकरेक अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? ये फ्रेंड्स कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नोकरेक अभ्यारण्य जो है ये है मेघालय स्टेट से संबंधित। ओके, मेघालय में स्थित है नोकरेक अभ्यारण्य। तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना। चलिए अब बात कर रहे हैं इक्कीसवें क्वेश्चन की, गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो गंगा नदी जो है उसको बांग्लादेश में क्या नाम से जाना जाता है? पद्मा नाम से जाना जाता है। ओके, तो ये आपको याद रखना है। अब ये जो बांग्लादेश देश जो है उसके बारे में आपको थोड़ा सा बता दूं, ये जो गंगा नदी है पहले आती है, फिर इसका एक पार्ट इस तरफ आता है, उसको कहते हैं हुगली नदी। कोलकाता जो है हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है।
उसके बाद ये गंगा जो है ये जाती है बांग्लादेश में, बांग्लादेश में इसको कहते हैं पद्मा। उधर से आती है ब्रह्मपुत्र नदी एंड उसको क्या कहते हैं बांग्लादेश में, उसको कहते हैं जमुना। कि जमुना एंड पद्मा दोनों मिलते हैं तो इसको कहते हैं मेघना। तो ये आपको याद रखना, तीनों सीक्वेंस वाइज आपको याद रखना। जब गंगा बांग्लादेश में जाती है तो उसको पद्मा कहते हैं, जब ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में जाती है तो उसको जमुना कहते हैं, एंड जब पद्मा एंड जमुना दोनों मिलती हैं तो फिर इसको आगे मेघना कहा जाता है। तो, तो ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके सभी एग्जाम्स के लिए। चलिए अब बात कर रहे हैं बाईसवें क्वेश्चन की। निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों को उत्तर से दक्षिण में सही क्रम में रखिए, ठीक है ना। तो ये आपको भूगोल का क्वेश्चन है एंड आपको सही क्रम में रखना है, ठीक है ना। तो ये जो इंडिया का जो मैप है मैं आपको मोटा मोटा तरीके से समझा देता हूँ। ये जो है यहाँ पर क्या है, पहले नंबर पर है अरावली पर्वतमाला। तो अरावली पर्वतमाला आपको पता हुआ राजस्थान राज्य में स्थित है, ठीक है ना। सेकंड नंबर पर है सतपुड़ा पर्वतमाला। सतपुड़ा जो है एमपी एंड महाराष्ट्र बॉर्डर पर है, यहाँ पर इस तरह से पैरेलल, एंड उसके ऊपर है विंध्याचल पर्वतमाला, ठीक है ना। जो विंध्याचल है वो ठीक सतपुड़ा के ऊपर है विंध्याचल। एंड जो नीलगिरी पर्वतमाला है, नीलगिरी वो है सबसे नीचे यहाँ पर कर्नाटक, केरल एंड तमिलनाडु स्टेट में। तो उत्तर से दक्षिण की अगर बात की जाए तो सबसे पहले अरावली है, फिर है विंध्य एंड फिर सतपुड़ा, फिर है नीलगिरी। तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये जो क्वेश्चन था मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन था, इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आते हैं। चलिए अब बात कर रहे हैं तेईसवें क्वेश्चन की। कथक कहाँ का लोक नृत्य है? कथक जो है फ्रेंड्स कहाँ का लोक नृत्य है? ये जो है स्पेशली नॉर्थ इंडिया का लोक नृत्य है एंड ऑप्शन में अगर स्टेट आ जाए तो फिर उत्तर प्रदेश आपका करेक्ट आंसर होगा। ओके, तो ये आपको याद रखना। अगर ऐसे एरिया वाइज पूछ लिया जाए तो उत्तर भारत जो है ये वहां का लोक नृत्य है। ओके, इसके अलावा ये तो कथक है एंड अगर कथकली पूछ लिया जाए तो कथकली जो है फ्रेंड्स केरला का है। ओके, तो ये भी आपको याद रखना, कथकली कहाँ का है? केरल का। एंड जो कथक है वो है उत्तर प्रदेश या नॉर्थ इंडिया का। ओके, चलिए अब बात कर रहे हैं चौबीसवें क्वेश्चन की। इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहां पर स्थित है? इंडियन मिलिट्री एकेडमी हजारों डिफेंस एस्पिरेंट्स का सपना इंडियन मिलिट्री एकेडमी है देहरादून में। ओके, ये फ्रेंड्स आपको याद रखना, देहरादून उत्तराखंड की राजधानी है, देहरादून वहां पर स्थित है Indian military academy. CDS exam से अगर आप लोग आईएमए के लिए सेलेक्ट होते हैं तो फिर आईएमए में ट्रेनिंग जाते हैं, या फिर एनडीए एग्जाम से अगर आप लोग आर्मी के लिए जाते हैं तो भी आप लोग आईएमए के लिए ही ट्रेनिंग में जाएंगे। ओके, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अब बात कर रहे हैं पच्चीसवें क्वेश्चन की। कौन सी नदियां मानसरोवर झील से निकलती है? तो मानसरोवर झील से निम्न में से कौन सी नदियां निकलती है? सिंधु नदी निकलती है, ब्रह्मपुत्र निकलती है एंड सतलज, यानी कि उपयुक्त तीनों नदियां जो है मानसरोवर झील के पास से निकलती है। मानसरोवर झील तिब्बत में स्थित है एंड जो सिंधु नदी है ये निकलकर ऊपर साइड जाती है जम्मू कश्मीर एंड फिर ये जाती है पाकिस्तान में। इसके अलावा ब्रह्मपुत्र नदी जो है ये निकलती है इस साइड एंड फिर ये तिब्बत में बहकर जाती है, ये अरुणाचल प्रदेश, असम, बांग्लादेश में जाती है। ओके, फिर ये बंगाल की खाड़ी में जाती है। एंड सतलज नदी जो है वो भी यहाँ से निकलती है मानसरोवर से एंड ये हिमाचल प्रदेश में जाकर फिर ये भी सिंधु नदी में मिलती है। ओके, तो ये आपको याद रखना, तीनों ही नदियां जो है मानसरोवर झील के आसपास से निकलती है तिब्बत वाले क्षेत्र से। ओके, चलिए अब बात करें छब्बीसवें क्वेश्चन की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संसद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनने के लिए मिनिमम एज चाहिए 25 वर्ष। ओके, लोकसभा के लिए 25 वर्ष चाहिए, राज्यसभा के लिए चाहिए 30 वर्ष। तो यह भी आपको याद रखना, लोकसभा के लिए 25 वर्ष, राज्यसभा के लिए 30 वर्ष एंड अगर भारत के राष्ट्रपति बनना है आपको तो फिर 35 वर्ष आपकी मिनिमम एज होनी चाहिए, ठीक है ना। चलिए अब बात कर रहे हैं सत्ताईसवां क्वेश्चन, भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ने वाली कौन सी नहर जोड़ती है, ठीक है ना। तो भूमध्य सागर एंड लाल सागर को कौन सी नहर जोड़ती है? स्वेज नहर जो फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट है, ये जोड़ती है भूमध्य सागर एंड लाल सागर को। इसके अलावा अगर पूछ लिया जाए कि एशिया एंड अफ्रीका महाद्वीप को कौन सी नहर अलग करती है, तो स्वेज नहर ही है जो एशिया एंड अफ्रीका को अलग करती है। मिस्र देश जो है फ्रेंड्स, मिस्र, उसी देश में स्थित है ये नहर, ये ओके, तो ये आपको याद रखना, मिस्र में स्थित है ये स्वेज नहर। चलिए अब बात करते हैं अट्ठाईसवें क्वेश्चन की, उत्तर और दक्षिण भारत को कौन सी पर्वत श्रेणी अलग करती है? तो जाहिर सी बात है जो सेंटर में होगी वही अलग करेगी उत्तर एंड दक्षिण भारत को। ओके, तो ये आपको याद रखना। तो यहाँ पर विंध्य पर्वतमाला जो है एमपी छत्तीसगढ़ में जो विंध्य पर्वतमाला है वो उत्तर और दक्षिण भारत को अलग करती है, तो ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अब बात करते हैं सेकंड लास्ट क्वेश्चन, उनतीसवें क्वेश्चन के हिस्ट्री का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लोधी वंश की स्थापना किसने की? तो दिल्ली सल्तनत का वंश था लोधी वंश, जिसकी स्थापना किसने की? बहलोल लोधी ने। ओके, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना, बहलोल लोधी ने इसकी स्थापना करी थी। ओके, अब बात करें आज के लास्ट क्वेश्चन की, किस संविधान संशोधन के तहत मतदान की उम्र को 21 से 18 वर्ष कर दिया गया? तो किस संविधान संशोधन के तहत मतदान की उम्र जो है 21 से 18 कर दी, इकसठवें संविधान संशोधन के तहत। अभी इकसठवां संविधान संशोधन कब हुआ? तो 1989 में जो है फ्रेंड्स ये हुआ था। उस समय प्राइम मिनिस्टर कौन थे? तो राजीव गांधी जो थे वो प्राइम मिनिस्टर थे उस समय 1989 में, एंड उस समय 21 से 18 वर्ष एज कर दिया था। तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना। सभी क्वेश्चन फ्रेंड्स जो भी थे सेलेक्टेड क्वेश्चन थे। एंड अब आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए आपका कितना रॉन्ग रहा क्वेश्चन एंड कितने राइट रहे क्वेश्चन। एंड मेन थिंग, अगर आपको कोई भी डाउट हो तो जरूर कमेंट करके पूछना, मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। एंड वीडियो को आप लोग 100 लाइक करना है ताकि जल्दी से इसका नेक्स्ट पार्ट आ जाए। ओके, वीडियो बनाने में यार बहुत ज्यादा मेहनत लगती है, तो लाइक जरूर कीजिए। And daily current affairs video and GK के लिए आप लोग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो। पीडीएफ क्विज के लिए आप लोग Telegram में जाइए।